देख।
हेलो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ बहुत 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 अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से हमारे नए ब्लॉग में। तो दोस्तों सुबह हो गई है और अभी सुबह के बज रहे हैं छः, तो आप सभी को सुबह का दिखाते हैं मौसम। तो बहुत ही प्यारा सा मौसम है और सर्दी काफ़ी पड़ने लगी है, बहुत तेज़ वाली ठंड होने लगी है क्योंकि अभी बूंदाबांदी हो गई थी दो दिन पहले, तो इसीलिए ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और हल्का हल्का कोहरा भी पड़ रहा है। और यहाँ पे आर्थर सुबह सुबह ही करने लगे हैं पढ़ाई। तो यहाँ पे ये बिटिया के साथ में पढ़ाई कर रहे हैं, तो ये पता नहीं क्या लिख रहे हैं कॉपी पर पेन लेकर। तो बस इन्होंने सुबह सुबह ही पढ़ाई कर दी, शुरू कर दी है और बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे। तो जब भी मतलब कोई पढ़ाई करता है तो इनको पेन कॉपी ज़रूर चाहिए अलग से, तो वही यहाँ पे ये लगे हुए हैं लिखने में। और यहाँ पे सार्थक जो है रो रहे हैं, तो इनको सुबह सुबह चाहिए चाय। तो जिनको पढ़ाई करना चाहिए वो तो रो रहे हैं और जिनको नहीं अभी पढ़ाई का मतलब <laughs> टाइम है तो वो पढ़ाई करने में लगे हुए हैं। और तो यहाँ पे बच्चों को तैयार कर दिया है और उसके बाद में खाना बनाने लगे हैं। तो चाय नाश्ता हमारा हो गया है, उसके बाद में खाना बन रहा है हमारा। तो आज हम बना रहे हैं बैंगन आलू की सब्जी। तो सब्जी पहले हमने काट कर और थोड़ा सा तेल डाला था, उसमें सब्जी फ्राई करी और उसके बाद में ऊपर से डाल दिए थे मसाले। सब्जी हमारी मतलब पक गई है। उसके बाद में हमने छौंकी थी लहसुन से, लहसुन से छौंक दी है और उसके बाद में जो है रोटियां सेक लेंगे चार पांच। चावल भी बनाए हैं बैंगन आलू के साथ में। चावल हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा सभी लोग पसंद करते हैं, तो इसीलिए चावल हमने पहले ही बना लिए थे। और सार्थक भी बोल रहे थे कि आज हम चावल खाएंगे, तो हमने कहा चलो ठीक है, चावल बना दिए थे पहले ही और बाद में सब्जी बनाई है और अब रोटियां बनाएंगे।
तो
सब्जी हमारी बन गई है, छौंक दी है हमने लहसुन से। उसके बाद में अलग कटोरे में परोस लेंगे क्योंकि बैंगन आलू की सब्जी है, कढ़ाई में रखी रहेगी तो काली पड़ जाती है, तो इसीलिए जो है तुरंत ही अलग कटोरे में परोस के रख देते हैं। थोड़ी देर के लिए अगर छोड़ दो ना तो काली पड़ जाती है, लोहे की कढ़ाई में कोई भी सब्जी हो काली हो जाती है। तो यहाँ पे जो है हमारी सब्जी वगैरह बन गई थी, उसके बाद में सेकने लगे हैं रोटियाँ। और हस्बैंड जी भी तैयार हो गए हैं, तो उनके लिए भी थाली लगा देते हैं और उनको भी जाना है दुकान पर।
और उसके बाद में बर्तन वगैरह धुलेंगे और फिर जो है झाड़ू लगाएँगे। और आज मैं कहीं जाना भी है क्योंकि आज हमें थोड़ी शॉपिंग करनी है, तो इसीलिए थोड़ा काम जल्दी जल्दी से कर रहे थे क्योंकि छोटा दिन होने लगा है और आर्थर सो जाएँगे उसके बाद में ही जाएँगे क्योंकि उनको लेकर नहीं जाएँगे, काफ़ी ठंड पड़ने लगी है और एक दो घंटे की बात है बात है तो जब तक जो है थोड़ा बहुत सोएँगे उसके बाद में खेलते रहेंगे अपनी बड़ी मम्मी के पास में। तो बस यहाँ पे जल्दी से धुल लेते हैं बर्तन, फिर लगाएँगे झाड़ू और फिर उसके बाद में तैयार होंगे। तो बर्तन हमारे धुल गए थे, उसके बाद में लगाई थी झाड़ू। वो बर्तन पहले ही धुल के रख दिए थे, झाड़ू बाद में लगाई थी। और धूप भी काफ़ी अच्छी निकल आई है तो जल्दी से लगा लेते हैं झाड़ू और उसके बाद में जो है तैयार होंगे। और हमारे सभी दोस्तों ने बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट किए हैं, हमें बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है आपके कमेंट से। तो दोस्तों आप बहुत ही प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं, सच में हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आप लोग ऐसे ही प्यारे प्यारे कमेंट करते रहिएगा और हमें ऐसे ही प्यार और दुलार देते रहिएगा, तो हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद, आप लोग बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं। और हमारी एक बहन ने कमेंट किया है जिनका हम नाम है मुमताज़, तो उन्होंने कमेंट किया है कि आप अपने घर की जिम्मेदारियाँ बहुत ही अच्छे तरीके से निभाती हो, तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहन। और ऐसा आपको लगता है और मतलब जो जहाँ रहता है तो उसे पता होता है कि कितने भी अच्छे से ज़िम्मेदारी निभाओ ना, फिर भी कहीं ना कहीं कमी मतलब हो ही जाती है, कभी-कभी गलतियाँ हो ही जाती हैं। तो बस कोशिश तो करते हैं कि अच्छे से अच्छा करें, पर कभी-कभी जो है कुछ ना कुछ कमी हो ही जाती है। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत ही प्यारा सा कमेंट किया है, हमें बहुत ही अच्छा लगा। और हमारी सभी बहनों का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद, आप लोग बहुत ज़्यादा प्यार दुलार देते हैं। तो यहाँ पे जो है हमारी झाड़ू लग गई है, उसके बाद में जो है कूड़ा भर के फेंक देंगे घोड़े पर और फिर हाथ पैर धुलकर तैयार होंगे। और आर्थर को भी सुला दिया है जल्दी से, फिर थोड़ा देर वो सोते रहेंगे जब तक हम जो है तैयार हो जाएँगे। और यहाँ पर हम तैयार हो गए हैं। तो बस ये साड़ी जो है बाहर ही रखी हुई थी, धुलने को थी, एक बार पहन कर और गए थे हम, तो हमने कहा चलो यही वाली पहन लेते हैं। और इस भारी बहुत है क्योंकि इसमें नग लगे हुए हैं तो बहुत ज़्यादा भारी है, तो पहनने की हिम्मत नहीं होती है। तो बस बाहर रखी हुई थी तो हमने कहा चलो यही वाली पहन लेते हैं, तो पहन ली है और तैयार हो गए हैं। हस्बैंड जी को फ़ोन कर दिया है, जब तक वो आ, आ जाएंगे दुकान से तो वही लेकर जाएंगे आज मार्केट। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं मार्केट में, कमालगंज की मार्केट में।
तो क्योंकि हमारे जो गाँव वाला मार्केट है वहाँ पे ज़्यादा अच्छी साड़ियाँ नहीं मिलती, पार्टी वियर नहीं मिल पाती हैं अगर ज़्यादा अच्छे लो। तो यहाँ पर जो है अच्छे इन्होंने बोला कि कमालगंज लेकर चलेंगे, तो हमने कहा चलो ठीक है। तो वही यहाँ पे ये लेकर आए हैं। वैसे हम तो अपने गांव वाली मार्केट जाने वाले थे, तो इन्होंने बोला कि चलो कमालगंज लेके चलते हैं हमने, तो फिर ये कमालगंज लेकर आए हैं हमें। तो यहाँ पे बस साड़ियाँ दिखा रहे हैं दुकान वाले भैया। तो यहाँ पर जो ये ऊपर वाली हरी वाली साड़ी है, यही वाली हम लोगों ने पसंद की थी। तो इनको तो दूसरी पसंद आई थी, पर वो बहुत बहुत ज़्यादा महंगी थी, तो फिर हमने मना कर दिया था, हमने कि रहने दो। तो यहाँ पर कुल सारी साड़ियाँ दिखाई थी, तो ये बोल रहे थे कि तुम्हें कौन सी पसंद है, हम और हमने कहा जो तुम्हें अच्छी लगे वही वाली ले लो। तो यहाँ पे बस हम लोग सोच विचार में पड़े हुए हैं। ये बोल रहे हैं कि तुम बताओ, हम बोल रहे थे कि तुम बताओ जो तुम्हें अच्छी लग रही हो वही वाली ले लो, क्योंकि हम इनके सहारे गए थे कि हम तुम्हारी ही पसंद की लेंगे। तो इन्होंने तो बस इसीलिए हम भी चुपचाप बैठे हुए थे, क्योंकि मैं सोचती हूँ कि भले वो पाँच सौ रुपये की साड़ी हो, पर हमारे हस्बैंड के पसंद की हो, उन्हें अच्छी लगे, भले वो बिल्कुल सस्ती हो, पर हम उसको प्यार से पहनेंगे, उनके पसंद की हो। तो वही यहाँ पे हम सोच रहे थे कि तुम्हें जो अच्छी लगे वही ले लो। और इनको जो ये पिंक वाली साड़ी है ये वाली पसंद आई थी, बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही थी। तो ये बहुत ज़्यादा महंगी थी, तो हमने कहा हमें ये नहीं लेनी है, क्योंकि अपना बजट भी देखना है ना कि, तो इसीलिए फिर हमने वो मना कर दी थी। और फिर जो है दूसरी ली थी हम लोगों ने। तो यहाँ पर ये जो भैया फोल्ड कर रहे हैं साड़ी, यही वाली हम लोगों ने पसंद की थी, तो यही वाली जो है अच्छी लगी। तो वैसे साड़ियाँ सभी अच्छी थी, पर कलर ये वाला पसंद आया था, तो फिर यही वाली ले ली है। तो वही यहाँ पे ये भैया जी फोल्ड कर रहे हैं। और ये जो है हमें सोलह साढ़े सोलह सौ रुपये में पड़ी है। तो बहुत ही अच्छी लग रही थी साड़ी ये। और जो हस्बैंड जी को पसंद आई थी तो वो बहुत ज़्यादा महंगी थी, चार हज़ार रुपये में थी। तो हमने कहा वो हमें नहीं लेनी है, तो फिर यही वाली ले ली थी साड़ी। बहुत ही अच्छी, ये भी बहुत ही अच्छी लग रही थी। और यहाँ पर जो है बहुत ही प्यारी प्यारी साड़ियाँ थी, बहुत ही अच्छी अच्छी सी साड़ियाँ थी। और इधर के साइड में ज्वेलरी की भी दुकान है, गोल्ड ज्वेलरी की, इसी में है। तो सारी चीज़ें यहीं पर मौजूद थी, बहुत ही अच्छी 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 साड़ियाँ थी यहाँ पर। तो हम लोगों ने जो है साड़ी ले ली थी, उसके बाद में ये अभी कर रहे हैं पेमेंट। तो बस उसके बाद चलते हैं आगे, और बच्चों के भी कपड़े लेने हैं, तो इन्होंने बोला कि बच्चों के भी ले लो, क्योंकि हमें शादी में जाना है अपने मायके, तो इसीलिए वही बस शॉपिंग करने के लिए आए थे।
और यहाँ पर जो और यहाँ पर जो है बच्चों के कपड़े नहीं थे, सिर्फ साड़ियाँ और लहंगा थे और कुछ नहीं था। बच्चों के कपड़े दूसरी दुकान से लिए थे तो वहाँ का जो है वीडियो हमने नहीं बनाया था। और बच्चों के कपड़े भी काफ़ी अच्छे थे। तो दोनों बच्चों के लिए कप, कपड़े लिए और कैप लिए। और यहाँ पर उसके बाद में आ गए हैं जूते वाली दुकान पर। तो यहाँ पर ये अपने लिए जूते देख रहे थे, कुल सारे निकलवा के रखे पर इनको पसंद नहीं आए। और इनकी पसंद बिल्कुल ही अलग है, क्योंकि <laughs> हमारी पसंद भी इनको पसंद नहीं आती है, तो इसीलिए ये खुद हमें मतलब लेकर गए थे। तो अपनी ही पसंद का सारी चीज़ लिए हैं और इनकी पसंद सच में बहुत ही अच्छी है और जो भी चीज़ लेते हैं बहुत ही अच्छी होती है वो। तो फिर यहाँ पर जो है रियांसी ने भी अपने लिए जूते ख़रीदे थे। और उसके बाद में हम लोग आ रहे हैं वापस घर। और रास्ते में थोड़ा सा ही क्लिप लिया था क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा डर लगने लगा है। मोबाइल वोबाइल हम नहीं मतलब रास्ते में निकालते हैं, बस थोड़ा सा क्लिप ले लिया था। और बहुत ज़्यादा डर लगता है क्योंकि अभी गिर गए थे ना, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा डर लगता है। तब तो मतलब मोबाइल भी नहीं हाथ में था हमारे, फिर भी मतलब गिर गए थे, तो इसीलिए जो है नहीं रास्ते में जो है मोबाइल वगैरह निकालते हैं। और यहाँ पर जो है हम आ गए हैं अपने गांव के पास में। उसके बाद में बच्चों के लिए कुछ लेंगे खाने के लिए और फिर जो है घर चलेंगे।
और यहाँ पर
हम आ गए हैं अपने गांव के पास में, बस थोड़ा दूर गांव है हमारा। तो यहाँ पे बच्चों के लिए ले ली थी जलेबियाँ, तो बहुत ज़्यादा उनको पसंद है। तो फिर यहाँ पे जलेबी ली, उसके बाद में आ गए हैं घर पर। और यहाँ पे कपड़े दिखा रहे हैं सभी को। तो ये सार्थक के लिए लिया था स्वेटर, ये पीला वाला जो है बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और यहाँ पे जो है दीदी को दिखा रहे थे कपड़े। और ये साड़ी भी सभी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। और यहाँ पे आर्थर को लेकर नहीं गए थे तो बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे देखकर कि मम्मी आ गई है। दौड़कर हमारे पास में आए क्योंकि इनको लेकर नहीं गए थे, सो गए थे। तो फिर ये हमें देखकर इतना ज़्यादा खुश हो गए थे, बहुत ज़्यादा खुश हो गए थे। तो यहाँ पे जो है आप सभी को दिखाते हैं पूरी खोलकर साड़ी। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमारी साड़ी आप सभी को कैसी लगी और बच्चों के कपड़े, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत ही प्यारी लग रही थी देखने में। और उसके बाद में आप सभी को दिखाते हैं बच्चों के कपड़े। तो गर्म कपड़े बच्चों के लिए लाए थे, गर्म वाले कपड़े। ये देखिए, ये सार्थक के लिए लाए हैं स्वेटर, बहुत ज़्यादा हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और ये सारे कपड़े हमारे हस्बैंड जी के पसंद के हैं क्योंकि ये, और ये वाला कैप है सार्थक का। और ये आर्थर के लिए लाए हैं, छोटे वाले बाबू के लिए ये वाला।
और ये इनके लिए कैप भी लाए थे आर्थर के लिए। तो दोस्तों बस यही हमारी शॉपिंग थी और आप सभी को कैसे लगे हमारे कपड़े कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये है रियांशी के जूते जो कि अपने स्कूल के लिए लाई हैं। और उसके बाद में शाम का टाइम है और इधर सार्थक का करवा रहे हैं होमवर्क। तो दोस्तों आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। जो भी दोस्त नए आते हैं चैनल पर सब्सक्राइब कर लें। कल फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को मेरा।